मेरे साथ जुड़े रहने के लिए ज्ञान की खिड़की को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका अपनी ज्ञान की खिड़की में। आज ज्ञान की खिड़की में हम बात करेंगे difference between serial transmission and parallel transmission. तो आइए बिना किसी देरी के हम अपनी वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो कंप्यूटर में डेटा का ट्रांसमिशन मेनली दो मेथड के थ्रू किया जाता है। पहला हमारा होता है serial Transmission और सेकेंड होता है हमारा parallel transmission. तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं serial Transmission की। तो जब डेटा का transmission serial transmission method के थ्रू किया जाता है तो डेटा बिट को एक स्पेसिफिक ऑर्डर में ऑर्गेनाइज किया जाता है। क्यों ऑर्गेनाइज किया जाता है? क्योंकि इसमें डेटा बिट को जिस ऑर्डर में हम ऑर्गेनाइज करके सेंड करेंगे उसी सीक्वेंस में वो डेटा रिसीवर को रिसीव होगा। तो जो इसका सीक्वेंस है वो बहुत मैटर करता है कि किस सीक्वेंस में हमें डेटा को ट्रांसमिट करना, डेटा बिट को ट्रांसमिट करना है। इस मेथड में जब तक फर्स्ट डेटा बिट हमारी वहाँ रिसीव नहीं हो जाती रिसीवर के पास, तब तक नेक्स्ट डेटा बिट को सेंड नहीं किया जाता है। मींस इसमें मल्टीपल डेटा बिट को एक साथ सेंड नहीं किया जाता है। जब तक पहला हमारी डेटा बिट रिसीवर को नहीं मिल जाती है तब तक नेक्स्ट डेटा बिट नहीं सेंड की जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है हमारा parallel transmission. जब डेटा को parallel transmission का यूज़ करके सेंड किया जाता है तो मल्टीपल डेटा बिट को एक टाइम पर मल्टीपल चैनल की हेल्प से ट्रांसमिट किया जा सकता है। मींस इसमें क्या यूज़ करते हैं, मल्टीपल चैनल को यूज़ करते हैं और हर चैनल पे एक बिट को एक साथ सेंड कर सकते हैं। तो मल्टीपल चैनल के थ्रू एक साथ एक से ज़्यादा बिट को सेंड किया जा सकता है। ठीक है, तो इसकी हेल्प से डेटा का ट्रांसमिशन बहुत ही फास्टली होता है क्योंकि इसमें टाइम बहुत बचता है, क्योंकि एक साथ एक से ज़्यादा डेटा बिट को हम रिसीवर तक एक टाइम पे पहुंचा सकते हैं। तो आइए इसके बाद हम बात कर लेते हैं इन दोनों के बीच के डिफरेंसेस की। तो serial Transmission की स्पीड स्लो होती है किसके कंपैरिजन में, parallel transmission की कंपैरिजन में, क्योंकि serial Transmission में एक टाइम पर एक ही बिट सेंड की जा सकती है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये आ जाता है कि सीरियल में, serial Transmission में सिंगल कम्युनिकेशन लिंक यूज़ किए जाते हैं, यूज़ होते हैं, जबकि पैरेलल में मल्टीपल कम्युनिकेशन लिंक यूज़ किए जा सकते हैं। कम्युनिकेशन लिंक मीन्स चैनल, एक से ज़्यादा चैनल हमारे parallel transmission मोड में यूज़ होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये आ जाता है कि जो सीरियल की कॉस्ट होती है, serial Transmission मोड की कॉस्ट होती है, वो हमारी लो होती है किसके कंपैरिजन में, parallel transmission के कंपैरिजन में। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये आ जाता है serial transmission method में हमारा फुल डुप्लेक्स मोड यूज़ होता है, जबकि जो हमारा parallel transmission method होता है उसमें हमारा हाफ डुप्लेक्स मोड यूज़ किया जाता है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये आ जाता है serial transmission method जो होता है वो लॉन्ग डिस्टेंस के लिए यूज़ किया जाता है, जबकि जो parallel transmission method होता है वो शॉर्ट डिस्टेंस के लिए यूज़ किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये आ जाता है कि सीरियल में एक टाइम पर एक ही बिट ट्रांसमिट की जा सकती है, जबकि जो parallel transmission होता है उसमें नंबर ऑफ चैनल या नंबर ऑफ लिंक के थ्रू नंबर ऑफ बिट्स को कैरी किया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये आ जाता है कि सीरियल कम्युनिकेशन हायर बैंडविड्थ को सपोर्ट करती है, जबकि पैरेलल जो होती है वो सीरियल के कंपैरिजन में लो बैंडविड्थ का यूज़ करती है या उसको सपोर्ट करती है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये आ जाता है कि जो हमारा serial Transmission होता है उसमें क्रॉस टॉक प्रेजेंट नहीं होती है, जबकि जो हमारा parallel transmission होता है उसमें क्रॉस टॉक प्रेजेंट हो सकती है। क्रॉस टॉक क्या होती है? अनवांटेड सिग्नल होते हैं जो कम्युनिकेशन चैनल में प्रेजेंट होते हैं, मींस नॉइजी हो गए, नॉइजी सिग्नल्स जो होते हैं जो डिस्टर्बेंस क्रिएट करते हैं वो सारे के सारे सिग्नल हमारे क्रॉस टॉक कहलाते हैं। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये आ जाता है कि जो serial Transmission होता है उसमें सिंपल सर्किट का यूज़ किया जाता है, जबकि parallel transmission में सीरियल के कंपैरिजन में कॉम्प्लेक्स सर्किट यूज़ होता है। तो आई होप कि इस वीडियो के थ्रू आपको सीरियल और parallel transmission में difference समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना रिव्यू ज़रूर दीजिए ताकि मुझे भी पता चल सके कि जो मैं आपको समझाना चाह रही हूँ वो आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, मेरी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है कि नहीं है। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।